रीसेलर भाई हमेशा दो तीन चीजों में बहुत कंफ्यूज होती है। पहली चीज, अपना खुद का बिजनेस शुरू करने की सोचते हैं, लेकिन पहला कंफ्यूजन होता है कि अगर हम बिजनेस शुरू कर लें और प्रोडक्ट ले आए और उसके बाद वो प्रोडक्ट सेल ना हो तो वो प्रोडक्ट का हम करेंगे क्या, वो हमारा लॉस हो जाएगा। दूसरी चीज, कभी-कभी ख्याल आता है कि हम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह पे सेल करना शुरू कर दें, लेकिन वहां पे बात आती है जीएसटी की कि आपको जीएसटी बनाना होगा। तो जीएसटी का नाम जैसे ही आता है तो जीएसटी बनाना होगा, तो टैक्स फाइल भी करना होगा। और ज्यादातर जो रीसेलिंग करती हैं वो लड़कियां करती हैं, वो वैसे ही डर जाती हैं कि कैसे जीएसटी होगा, कैसे फाइल होगा, कैसे उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा, जीएसटी अधिकारी आएंगे, छापे पड़ जाते हैं सेल्स टैक्स के, तो उसका भी इशू रहता है। तो ये समस्या मैंने अक्सर देखी है, लेकिन मैंने फाइनली इसका एक सॉल्यूशन निकाला है आप लोगों के लिए। ये सॉल्यूशन एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसमें आप अपने ई कॉमर्स बिजनेस को या ऑनलाइन बिजनेस को शुरू कर सकते हैं, जिसमें आपका लॉस भी नहीं होगा, जिसमें आपको जीएसटी की भी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो दो महीने तीन महीने आप यूज करके पता लगा सकते हैं कि आपका कौन सा प्रोडक्ट सक्सेस हो रहा है, कौन सा नहीं हो रहा, और उसके बाद आप अपना वो प्रोडक्ट मंगा सकते हैं और तीन चार महीने आप दूसरों के थ्रू ही अब उन प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। ये कैसे होगा वो आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं। इसके अलावा यहां पे एक चीज ये भी समझाने वाला हूं कि आप अगर चाहो तो मीशो के प्रोडक्ट को सेलिंग के लिए लगा के देख सकते हैं, और अगर सेल होते हैं कोई प्रोडक्ट, जैसे मीशो के आपने दस प्रोडक्ट लगाए, किस तरीके से लगाने हैं पूरे सिस्टम बताऊंगा। तो आपको एक प्रोडक्ट दिखता है कि ये बहुत ज्यादा सेल होता है, तो वो एक सिंगल प्रोडक्ट आप होलसेलर से मंगा सकते हैं और उसके बाद भी आप उन प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं अपने पास स्टॉक रख के। सबसे पहले आपको बताता हूं swiggy mini के बारे में। तो दोस्तों swiggy mini एक ऐसी प्लेटफॉर्म है swiggy कंपनी का, जहां पर आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी एक वेबसाइट बना सकते हैं अपने बिजनेस के नाम से। और इस वेबसाइट में ये एक ई कॉमर्स वेबसाइट होती है जहां पर आप वेबसाइट बना के अपने प्रोडक्ट लिस्ट कर सकते हैं, और लिस्ट करने के बाद यहां पर कुरियर कंपनी भी इंटीग्रेट हो जाती है, सारी चीजें हो जाती है, पेमेंट का भी सिस्टम हो जाता है। और पेमेंट के लिए आप सीधा अपना यूपीआई आईडी वहां पर दे सकते हैं और आपके सीधे यूपीआई आईडी से आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर होता रहेगा। अब मान के चलो आपने एक वेबसाइट बना ली। अब वेबसाइट बनाने के बाद आपने सोचा कि मैं ज्वेलरी सेल करती हूं, तो आप क्या करो, सबसे पहले मीशो से कुछ ज्वेलरी के फोटो उठाइए। फोटो उठाने के बाद उन फोटो को आप swiggy mini में डाल दीजिए। अब जैसे ही आप swiggy mini में डालोगे और उसके बाद आप रेट डालोगे, जो मीशो में रेट मिल रही है उससे ज्यादा में डालोगे, और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको मीशो में उन्हीं प्रोडक्ट की वीडियो भी मिल जाएंगी, तो उन वीडियो को आप अपने इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पेज पर और यूट्यूब के शॉर्ट्स में डालना शुरू कर दीजिए। अगर आपको वीडियो नहीं मिलती तो फोटो की वीडियो बना सकते हैं म्यूजिक लगा के। अब उसके बाद आपको क्या करना है, जो swiggy mini पर आपकी वेबसाइट बनी है उस वेबसाइट का आपको लिंक दे देना है। इंस्टाग्राम के बायो में दे देना है, फेसबुक पेज के बायो में दे देना है, यूट्यूब में दे देना है। तो आप इस तरीके से अपना लिंक दे दोगे। अब कोई भी आपकी वीडियो देखेगा, अगर उसे वो प्रोडक्ट पसंद आएगा तो वो क्या करेगा, वो सीधा आपकी वेबसाइट पे जाएगा जो आपकी swiggy mini पे बनी है, वहां पे ऑर्डर लगाएगा। प्रीपेड ऑर्डर रहता है, ऑर्डर लगाने के बाद सीधा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और आपको मैसेज आ जाएगा आ जाएगा कि swiggy mini में आपको एक ऑर्डर आया हुआ है। उसके बाद आपको क्या करना है, सीधा मीशो में जाना है, वो प्रोडक्ट सर्च करना है जिसका आपको ऑर्डर आया है और उसका ऑर्डर लगा देना है और प्रीपेड पर आपको पेमेंट कर देना है मीशो में जाके, क्योंकि आपके कस्टमर ने भी प्रीपेड पेमेंट किया है तो आप भी मीशो में जाके प्रीपेड पेमेंट कर सकते हैं। अब आप जब swiggy mini में ऑर्डर एक्सेप्ट करती हो, यानी कि आपको ऑर्डर आता है तो आपको एक्सेप्ट करना होता है, तो वहां पे ऑप्शन आते हैं कि आप कुरियर कैसे कराओगे इसे। तो कुरियर के दो तीन ऑप्शन होते हैं, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन होता है कि आप उनकी कुरियर कंपनी के थ्रू कुरियर कराना चाहते हैं। दूसरा ऑप्शन होता है कि आप खुद कुरियर कराना चाहते हैं, तो आपको वहां पर सेलेक्ट कर देना है कि हम खुद कुरियर कराना चाहते हैं। तो जैसे ही आप ऑर्डर को एक्सेप्ट करोगे और मीशो में ऑर्डर प्लेस कर दोगे तो मीशो के जो सेलर है, मीशो की जो कंपनी है, वो उसे कुरियर करा देंगे और वहां पर ट्रैकिंग आईडी आपको दिखना शुरू हो जाएगी। तो वो कुरियर जो ट्रैकिंग आईडी है वो आपको अपने swiggy mini में डाल देनी है और वहां पे ऑप्शन आता है कि हमने खुद ये शिप कराया है। अब swiggy mini को तो पता नहीं कि मीशो का प्रोडक्ट है या मीशो वाले शिप करा रहे हैं, वो तो आपका ही सोचेंगे और आप ही शिप करा रहे हो, आपने ट्रैकिंग आईडी वहां पर डाल दी और ऑर्डर प्रोसेस हो जाएगा। कस्टमर को आपकी वेबसाइट पर दिखाया जाएगा कि इस तरीके से ये ट्रैकिंग आईडी है, प्रोडक्ट यहाँ पहुंच गया। उसके बाद मीशो की तरफ से उसकी डिलीवरी हो जाएगी, यानी कि मीशो की तरफ से डिलीवरी हो गई, कस्टमर को माल भी पहुंच गया, ऑर्डर आपकी वेबसाइट पर लगा, अगर उसे प्रोडक्ट पसंद आएगा तो बहुत अच्छी चीज है और आपकी वेबसाइट से वो दोबारा से प्रोडक्ट भी खरीदेगा और आपका कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं हुआ, क्योंकि यहां पे आप दूसरे का प्रोडक्ट अपनी वेबसाइट के माध्यम से सेल कर रहे हो, यानी कि ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो। अब होगा क्या कि जब आप इस तरीके से मीशो के प्रोडक्ट को सेल करोगे किसी भी कैटेगरी के, तो आपको कुछ प्रोडक्ट के काफी सारे ऑर्डर आना शुरू हो जाएंगे। जैसे मान के चलो आप कुर्ती सेल करते हो, तो कुर्ती आपने अपनी swiggy mini की वेबसाइट पर 50 लिस्ट की है, 50 में से दो चार ऐसी होंगी जिसके रेगुलर आपको चार ऑर्डर पांच ऑर्डर आना शुरू हो जाएंगे एक टाइम के बाद, चार महीने पांच महीने बाद। या आप इलेक्ट्रॉनिक आइटम डालते हो तो माइक वगैरह डालते हो या स्टैंड, ट्राइपॉड, रिंग लाइट कुछ भी डालते हो तो कोई ना कोई आइटम वहां पे हिट हो जाएगा और आपको उसके रेगुलर ऑर्डर आना शुरू हो जाएंगे। अब होगा क्या उस टाइम पे कि जब आपको पता है कि इस प्रोडक्ट के मुझे रेगुलर ऑर्डर आते हैं और वो प्रोडक्ट आप मीशो से सप्लाई करा रहे हो, तो आप ये समझिए कि देखो मीशो पे कोई सेल कर रहा है वो भी कमा रहा है, वो भी कमीशन दे रहा है मीशो को, डिलीवरी चार्ज दे रहा है, सारे खर्चे दे रहा है। तो उस सिंगल प्रोडक्ट को आप अपने पास रख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है सात ऑर्डर आठ ऑर्डर डेली के आते हैं, तो आप पचास पीस मार्केट से उठा लाइए होलसेलर से, केवल उसी के, और उसके जब ऑर्डर आए तो आप swiggy mini में जाके जब ऑर्डर आए तो आपको शिप करना है शिप रॉकेट के थ्रू, सिपगो के थ्रू, वहां पे ऑप्शन आते हैं, बस आपको सेलेक्ट करना है, उनके कुरियर पार्टनर आपके यहाँ पे आएंगे और आपके पार्सल को उठा के कस्टमर तक पहुंचा देंगे और पेमेंट आपके अकाउंट में आएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, स्टार्टिंग स्टेज पर swiggy मिनी पर मीशो के, ग्लो रोड के प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। दूसरा चॉइस, आप किसी भी डायरेक्ट जो आपका डीलर है, जिसकी दुकान है, होलसेलर मैन्युफैक्चरर है, उससे प्रोडक्ट के फोटो और वीडियो मंगा सकते हैं और उनको swiggy मिनी पर अपलोड कर सकते हैं और अपने डायरेक्ट डीलर का एड्रेस आप swiggy मिनी में डाल सकते हैं पिकअप एड्रेस में, और उसके बाद जब भी ऑर्डर आए आप एक्सेप्ट करिए और एक्सेप्ट करने के बाद जो पिकअप होगा वो आपके डीलर के यहाँ से हो जाएगा, यानी कुरियर बॉय डीलर के यहाँ पहुंचेंगे, डीलर उस माल को रेडी करके swiggy मिनी वालों को दे देगा और swiggy मिनी वाले उस पार्सल को कस्टमर तक पहुंचा देंगे। अब भाई आपका फायदा ये है कि आपको स्टॉक रखने की जरूरत नहीं है, आपको होलसेल रेट मिल जाएंगी, बस आपको अच्छे डीलर ढूंढने की जरूरत होगी और उन डीलर के एड्रेस से आप पिकअप करा दोगे। और आपको बताना चाहूंगा कि सामने वाले को कुछ करना भी नहीं, जो भी आपका डीलर होगा ना उसे कुरियर करना कुरियर करना है, ना कुरियर स्लिप निकालनी है, ये ऑटोमेटिकली कंप्यूटर से जनरेट हो जाती है, या आप अपने फोन में जो swiggy मिनी का ऐप है उससे भी जनरेट कर सकते हैं और उसके बाद वो स्लिप आप अपने डायरेक्ट डीलर को भेज दोगे, वो प्रोडक्ट को पैक कर देगा, पैक करने के बाद वो कुरियर बॉय ले जाएगा, पेमेंट कस्टमर प्रीपेड ही कर देगा और आप अपने डीलर को सात दिन बाद आठ दिन बाद कंप्लीट पेमेंट कर दिया करना। तो इस तरीके से आप ड्रॉप शिपिंग करा सकते हैं swiggy मिनी की हेल्प से, जिसमें आपका भी इन्वेस्टमेंट नहीं होगा और आप स्टार्टिंग में एक्सपीरियंस लेने के लिए ये काम कर सकते हैं। जब आप चार महीने छह महीने इस तरीके से करोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि हमारी वेबसाइट पर कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट हैं जो हिट हैं, जो अच्छे चलते हैं, तो उसे बल्क क्वांटिटी में आप उठा सकते हैं और उसके बाद भी अच्छा खासा सेल कर सकते हैं, अच्छा खासा पैसा उसमें कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी वो आप कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।